हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं एकता स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Khana On Demand में। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही यूनिक Snack Recipe शेयर कर रही हूँ जिसका टेस्ट बहुत ज़्यादा डिलीशियस है। वैसे तो ये साउथ इंडिया की रेसिपी है, बट इसमें मैंने कुछ अपना एक्सपेरिमेंट करके बनाया है जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो गया है। एक बार मेरी बात मानकर आप इसको बनाइए, आपका बार-बार बनाने का और खाने का मन करेगा, इतना मैं आपको गारंटी करती हूँ। तो देखते हैं कैसे बनाया मैंने इस रेसिपी को। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये क्यूमिन सीड लिया है यहाँ पर और वन होल रेड चिली लिया जिसको मैं सौटे कर लूँगी क्योंकि इनको हमें ग्राइंड करना है और इसको सौटे करके एक बाउल में अलग निकाल लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर दाल ली है, ये चना दाल है और उड़द की दाल है। चना की दाल आपको उड़द की दाल की डबल लेनी है, मतलब अगर आपने हाफ बाउल चना की दाल ली है तो उसमें वन फोर्थ बाउल आपको लेना है उड़द की दाल। और यहाँ पर मैंने जो क्यूमिन रोस्ट किया था वो ले रही हूँ और ये एक ग्रीन चिली है जिनको मैं ग्राइंड करके निकाल लूँगी। ये ग्राइंडेड हमारी दाल है, दाल को इतना ही ग्राइंड करना है, ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है। इसके बाद ये मैंने नमक लिया है, ये बॉयल पटेटो है, ये राइस फ्लोर है, ये गरम मसाला है, ये धनिया पाउडर, चाट मसाला, ये अनियन है जिसको मैंने चॉप कर लिया है एंड हींग है थोड़ा, और ये मेथी है जिसको मैंने वॉश करके चॉप कर लिया है एंड ये थोड़ा सा लेमन जूस। सारे इंग्रेडिएंट को अभी हमें मिक्स करना है। तो मैं जो मैंने दाल ग्राइंड की थी उसको एक बाउल में डाल ले रही हूँ। दाल को आप बहुत ही फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, बस ऐसे ही ग्राइंड करना है। एंड ये मेथी जिसको मैंने चॉप किया था। इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये राइस फ्लोर, गरम मसाला, चाट मसाला, धनिया पाउडर, ये हींग, सॉल्ट और बॉइल्ड पटेटो, इसको भी मैश कर लेंगे। एंड ये लेमन जूस। और ये मैंने सारे इंग्रेडिएंट को मिक्स करके इस तरीके से डो बना लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। इसके बाद कढ़ाई में इनकी शेप आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, राउंड में या फिर रेक्टेंगल, मतलब जो भी आपको शेप देनी है इनकी। और मेक श्योर जो इसकी मतलब मोटा ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये अंदर से पकेगा नहीं। और आपको इसको मीडियम फ्लेम पे ऐसे करके फ्राई करना है।
और गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करना, जिससे इसका आपने जो मतलब हमने जो राइस फ्लोर डाला है, जिस इससे इसका जो क्रंचीनेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप चाहें तो बेसन भी डाल सकते हैं, लेकिन राइस फ्लोर से आप उसका क्रिस्पीनेस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, जिससे टेस्ट भी बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। इस तरीके से ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। एक बार आप ट्राई करके देखिए, आप बार-बार बनाने का आपका मन करेगा। ये यहाँ पे मैंने पहले ये राउंड शेप में बनाया है। शेप आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जिस शेप में भी आपको अच्छा लगे। इस ये गोल्डन ब्राउन में, और यहाँ पे मैंने ये लॉन्ग शेप में भी बनाए हैं। शेप आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, मैं बोल रही हूँ आपसे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेस्ट वही आएगा। ये भी गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इसी तरीके से आप हम निकाल लेंगे और एक टिश्यू पेपर से जो भी ऑयल है, एक्स्ट्रा ऑयल है, वो हटा देंगे। एंड लीजिए आपका क्रिस्पी स्नैक तैयार है। इसको आप ये चटनी केचप के साथ खा सकते हैं। बहुत ही यमी इवनिंग स्नैक है और आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। आई होप आपको रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel and also press bell icon. Thank you.